हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है MASTER-G programming वीडियो TUTORIALS में। इस वीडियो में मैं आपको समझाऊँगा एक स्ट्रक्चर के बारे में और उसी के साथ-साथ मैं आपको String के कॉन्सेप्ट के बारे में भी समझाऊँगा। String एक फंक्शन जैसे काम कर सकते हैं हम। String एक लाइब्रेरी होती है, उसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस पाए जाते हैं कॉपी के लिए, कॉन्कैटिनेशन के लिए। तो उन चीज़ों का हम यूज़ करेंगे यहाँ पर और एक स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे। पिछले ट्यूटोरियल में आपको मैंने फंक्शंस के बारे में बताया था, फंक्शंस क्या होता है, फंक्शंस में किस तरीके से वैल्यू पास करते हैं। हम इस प्रोग्राम में भी फंक्शन का यूज़ करेंगे और फंक्शन में एक पॉइंटर पास करेंगे। तो यहाँ पर आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स जुड़ रहे हैं इस प्रोग्राम के अंदर, तो इस प्रोग्राम को आप ध्यान से समझिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने एक String क्लास हेडर फाइल ली है। तो हम आगे बढ़ते हैं इस प्रोग्राम में यूजिंग नेम स्पेस एसटीडी। तो अब हम एक struct कीवर्ड का यूज़ करके एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर हम struct कीवर्ड है, यहाँ पर स्ट्रक्चर का नाम है बुक्स। जैसे मैंने आपको ARRAY के बारे में बताया था, मैं आपको फिर से बता देता हूँ ARRAY क्या होती है। ARRAY होती है HOMOGENOUS डेटा का कलेक्शन। ऐसे ही स्ट्रक्चर जो होता है वो होता है नॉन HOMOGENOUS डेटा का कलेक्शन। उसमें एक ही टाइप के वेरिएबल्स, एक ही टाइप के वेरिएबल्स को हम स्टोर करते हैं, पर यहाँ पर हम अलग-अलग टाइप के वेरिएबल को स्टोर कर सकते हैं। Struct की एक पूरी की पूरी एक लोकेशन होती है एक पूरे प्रोग्राम उसमें मेमोरी लोकेशन में। यहाँ पर हम स्ट्रक्चर जो क्रिएट कर रहे हैं बुक्स नाम का, उसमें एक कैरेक्टर टाइटल ले रहे हैं, उसका जो साइज़ है वो हम 50 ले रहे हैं। तो यहाँ पर टोटल जो बाइट्स ली जाएगी वो 50 बाइट्स ली जाएगी। और यहाँ पर मैंने कैरेक्टर लिया है दूसरा ऑथर, यहाँ पर भी फिर से 50 बाइट्स लिए जा रहे हैं। और एक और कैरेक्टर टाइप का वेरिएबल लिया है मैंने, जो कि एक और ARRAY क्रिएट कर रहे हैं हम 50 टाइप्स की। इससे एक फ़ायदा होगा, मैं लास्ट ले लूँ फिर उसके बाद बताऊंगा आपको क्या ARRAY क्यों ली है मैंने। INTEger बुक आईडी, अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर एग्जैक्टली क्या हुआ है, मैंने यहाँ पर ARRAY ली है तीन प्रकार की, टाइटल, ऑथर और सब्जेक्ट, तीनों कैरेक्टर टाइप की हैं। और जो तीनों ARRAY हैं, जब हम कैरेक्टर टाइप में ARRAY स्टोर कर लेते हैं तो हम उसमें बहुत सारे String यानी कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स पास कर सकते हैं उसके अंदर। जब आप कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर की बात करते हैं तब उसका मतलब ये होता है कि बहुत सारे, जैसे कि हम एक कैरेक्टर का मतलब है कि हम सिर्फ ए स्टोर कर सकते हैं, पर अगर मैंने कैरेक्टर टाइटल 50 दे दिया तो मैं 50 कैरेक्टर्स की मैं एक पूरी की पूरी String क्रिएट कर सकता हूँ। जैसे कि anvit शर्मा, तो ये पूरा का पूरा स्टोर कर सकता हूँ मैं एक ही कैरेक्टर, एक ही टाइटल के अंदर। पर अगर मैं कैरेक्टर टाइटल देता सिर्फ तो मैं नहीं कर सकता था। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, ये स्ट्रक्चर हमारा क्रिएट हो चुका है। अब अगर मेरे को टाइटल को यूज़ करना है स्ट्रक्चर के, बुक्स का जैसे टाइटल है, बुक्स का टाइटल है, अब इस बात को ध्यान रखिए जो बुक्स है उसकी चार चीज़ें हो चुकी हैं, टाइटल, ऑथर, सब्जेक्ट और बुक आईडी। तो अगर मेरे को बुक्स का टाइटल यूज़ करना है तो बुक्स डॉट टाइटल से मैं उसको यूज़ करूँगा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम डिक्लेरेशन करेंगे फंक्शन का, void print book struct books book. यहाँ पर मैंने एक पॉइंटर पास किया है इस, इस फंक्शन के अंदर। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा थोड़ा, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है पर ये बात आपको समझना ज़रूरी है। मैंने यहाँ पर क्या किया है कि एक डिक्लेरेशन किया है, प्रिंट बुक नाम का फंक्शन है, उसके अंदर जो वेरिएबल पास हो रहा है वो struct बुक्स हो रहा है। struct बुक्स का बुक क्या है। अब जो अब आप ये सोच रहे होंगे कि स्टार बुक का डेटा टाइप क्या है, तो मैं आपको बता दूं स्टार बुक का डेटा टाइप है बुक्स, यानी जो पॉइंटर बुक है, पॉइंटर बुक है वो इन चारों चीज़ों को होल्ड कर रहा है, टाइटल को, ऑथर को, सब्जेक्ट को और बुक आईडी को। और जैसे कि बुक्स का जो डेटा टाइप है वो struct है, इसलिए वहां पर struct लिखना ज़रूरी है। तो जो पॉइंटर बुक है उसका डेटा टाइप है बुक्स, और बुक्स के अंदर चार चीज़ें आती हैं, title, author, subject and book ID. तो अब हम आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में। यहाँ पर हम मेन फंक्शन स्टार्ट कर रहे हैं। मेन फंक्शन में struct बुक्स बुक वन। अब यहाँ पर देखिए जो बुक वन है वो बुक्स टाइप का है। हम एक और चीज़ कर सकते थे कि एक बुक वन को हम ये सेमी कोलन के पहले लिख देते, तो बुक वन का मतलब होता हो जाता कि बुक वन के अंदर चार चीज़ें आती, टाइटल, ऑथर, सब्जेक्ट और बुक आईडी। पर अब जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा है तो उसका भी मतलब यही है कि बुक्स टाइप का बुक वन एक वेरिएबल है। अब हम यहाँ पर एस टी आर कॉपी, ये एस टी आर कॉपी एक फंक्शन होता है, ये प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं जो कि डायरेक्टली हमें कॉपी करने की मदद करते हैं। ये इंक्लूडेड होते हैं String हेडर फाइल में जो मैंने ऊपर इंक्लूड करके रखी है। इससे हम क्या कर सकते हैं कि String को कॉपी कर सकते हैं किसी वेरिएबल के अंदर। तो अब ये देखिए, मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से ये काम करती है। एस टी आर कॉपी ये एक कीवर्ड है, ये आपको ऐसा का ऐसा लिखना पड़ेगा। उसके बाद आप ब्रैकेट ओपन करिए। ब्रैकेट ओपन करने के पहले यहाँ पर आप लिखिए बुक वन डॉट टाइटल जैसे मैंने आपको बताया कि बुक वन के अंदर चार चीज़ें हैं, ऑथर, सब्जेक्ट, टाइटल और बुक आईडी। तो बुक वन का जो टाइटल है उसका नाम हम दे देते हैं कॉमा लगाकर सी प्रोग्राम। तो अब क्या होगा, जो सी प्रोग्राम नाम है वो बुक वन टाइटल के अंदर कॉपी हो जाएगा एस टी आर कॉपी की हेल्प से। तो इस तरीके से ये यूज़ होता है और यहाँ पर हम ब्रैकेट लगा देंगे, उसके बाद सेमीकोलन। तो इस तरीके से हम कॉपी कर देंगे बुक वन टाइटल। इस तरीके से हम नेक्स्ट को कॉपी करेंगे, बुक वन का जो ऑथर है उसका नाम हम यहाँ पे प्रिंट कर देंगे और फिर बुक वन सब्जेक्ट है उसका नाम हम प्रिंट कर देंगे। तो ये तीनों नाम प्रिंट हो जाएंगे। तो यहाँ पर प्रिंट हो चुके हैं। अब जो ये बुक आईडी है, ये बुक आईडी के वैल्यू मैं प्रिंट कर रहा हूँ यहाँ पर, book ID is equal to one three four five six seven eight. तो मैं आपको बता दूं कि ये डायरेक्टली प्रिंट होगा। अब जो ये बात, ये चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, वो तीन कैरेक्टर टाइप के थे और वो String के जैसे बिहेव कर रहे थे वहाँ पर। अब यहाँ पर थोड़ी सी बात अलग हो जाएगी, क्योंकि अब हम यहाँ पर जो बुक आईडी है वो INTEGER टाइप की है, तो उसको नॉर्मली इसी तरीके से प्रिंट करना पड़ेगा। पर उसके बाद struct बुक्स, ये मैंने सेकंड वेरिएबल ले लिया है। अब बुक टू जो है, जैसे बुक टू जो है उसमें भी ये चार चीज़ें हैं, टाइटल, ऑथर, सब्जेक्ट और बुक आईडी। और मैंने एक और पॉइंटर नाम का वेरिएबल लिया है जो कि बुक्स टाइप का है, यानी उस पॉइंटर, वो पॉइंट कर रहा है बुक्स को, बुक्स जो स्ट्रक्चर है उसको पॉइंट कर रहा है टाइटल, ऑथर, सब्जेक्ट और बुक के, बुक आईडी के एड्रेस को। पॉइंटर्स के बारे में आपको पता ही होगा, पॉइंटर्स एड्रेस होल्ड करते हैं किसी भी जगह का। तो यहाँ पर पॉइंटर जो है मैंने उसको लोकेशन दे दी है कि वो पॉइंट करे बुक टू के ऊपर, और बुक टू के अंदर चार चीज़ें पहले से स्टोर मैंने करा के रखी थी, टाइटल, ऑथर, सब्जेक्ट और बुक आईडी, जो कि struct बुक्स बुक टू के नाम से स्टोर हो चुकी थी। उसके बाद मैं एक स्टेटमेंट दे रहा हूँ यूज़र को, एंटर बुक टाइटल, तो उसका टाइटल यूज़र दे सकता है। उसके बाद C N B P title. अब यहाँ पर एक चीज़ जानने वाली है जो मैंने आपको पॉइंटर्स में नहीं बताई थी। पॉइंटर्स में मैंने डायरेक्टली इनपुट लिया था। हम C++ में जब पॉइंटर्स का यूज़ करते हैं तब हम बी पी डैश और ग्रेटर देन के साइन से हम इनपुट ले सकते हैं। हम आसानी से इनपुट ले सकते हैं बीपी टाइटल का। अब जैसे मैंने बताया जो बीपी है वो एक पॉइंटर है, वो पॉइंट कर रहा है बुक टू को। बुक टू के अंदर चार चीज़ें हैं, टाइटल, ऑथर, सब्जेक्ट और बुक आईडी। तो अब मैं पॉइंटर के थ्रू एंटर करवाऊंगा वैल्यू टाइटल के अंदर, तो बीपी टाइटल, तो यहाँ से मैं cin करवा रहा हूँ बीपी टाइटल को, और इस तरीके से मैं चारों चीज़ें इनपुट ले लूँगा यूज़र से।
बुक टाइटल ले लिया। इस तरीके से मैं बुक ऑथर, बुक सब्जेक्ट और बुक आईडी का भी मैं ले लूँगा। तो बाकी का जो प्रोग्राम है वो नेक्स्ट मैं कंटिन्यू करूँगा इन चारों को मैं देने के बाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।